अस्सलामुअलैकुम, welcome to Zaika everyday. Zaika everyday में एक बार फिर से आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। आज हम बनाएंगे bhuna chicken. इसके लिए हमने यहाँ पर 800 ग्राम चिकन लिया है। चिकन में शामिल करेंगे 1 tablespoon garlic paste and 1 tablespoon ginger paste. अब इसमें शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर एंड 1 टीस्पून हल्दी। इसके साथ इसमें शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर। अब हम इसमें नमक शामिल कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मसालों को अच्छी तरह चिकन में मिक्स करेंगे और 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं चिकन को रखे हुए। चलिए अब हम इसे फ्राई करेंगे। एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसमें चिकन के पीसेस इस तरह से रख देंगे और स्लो फ्लेम पर धीरे धीरे फ्राई होने देंगे। इसे फ्राई करते टाइम हम इसकी साइड्स भी चेंज करते रहेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। जब इस पर लाइट मार्क्स बनने लगेंगे तब हम चिकन निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं चिकन बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गया है और इस पर लाइट मार्क्स भी बन गए हैं। चलिए अब हम इसे बाहर निकालते हैं। चलिए अब हम bhuna chicken के लिए मज़ेदार ग्रेवी रेडी करेंगे। इसके लिए एक बर्तन में ऑयल गर्म करेंगे और इसमें फ्राई करेंगे अनियन। हमने यहाँ पर 400 ग्राम अनियन ली है और उसे बारीक कट कर लिया है। अनियन को ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हल्का सा फ्राई करना है। अब इसमें कुछ साबुत मसाले भी ऐड करेंगे। 5 लौंग, 3 टुकड़े दालचीनी, 4 सब्ज़ इलायची, 1 टेबल स्पून ज़ीरा, 6 या 7 साबुत मिर्च, 2 या 3 तेज़ पत्ते और 1 बड़ी इलायची। साबुत मसालों को हम इसमें डाल देंगे और हल्का क्रैकल करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे टमाटो प्योरी। हमने यहाँ पर 4 बड़े टमाटर यूज़ किए हैं। हम इसे 1 या 1.5 मिनट इसी तरह से फ्राई करेंगे। इसके साथ इसमें ऐड करेंगे 1 tablespoon ginger paste, 1 tablespoon garlic paste, 1 tablespoon लाल मिर्च पाउडर।
हाफ टी स्पून हल्दी, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर। चम्मच से इसे अच्छी तरह चलाएंगे ताकि मसाले नीचे से लगे नहीं। अब इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में हम इसमें शामिल करेंगे वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर।
थोड़ी सी कसूरी मेथी भी इसमें शामिल कर देंगे।
इसके साथ हम इसमें 150 ग्राम दही भी शामिल करेंगे। दही को हम एक सूती कपड़े में छान लेंगे और इसका पानी अलग कर देंगे। सात या आठ मिनट बहुत अच्छी तरह से मसाले को भूनते रहेंगे। आप देख सकते हैं मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। मसाला बहुत अच्छी तरह से भुन गया है।
ग्रेवी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। चम्मच से अच्छी तरह से चिकन को मसाले में मिक्स करेंगे।
हम इसमें थोड़ा वाटर भी ऐड करेंगे और इसके बाद इसे कवर कर देंगे क्योंकि 10 मिनट हम स्लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे। 10 मिनट बाद चलिए इसे ओपन करते हैं। अब हम इसमें हरा धनिया शामिल कर देंगे। हरा धनिया शामिल करने के बाद हम इसे दो या तीन मिनट भूनेंगे जब तक इसका पानी ड्राई नहीं हो जाता। आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है और चिकन बहुत अच्छी तरह से भुन भी गया है। चलिए अब हम चूल्हा ऑफ कर देते हैं और bhuna chicken dish out करते हैं। इस तरह बनाइए हमारी रेसिपी से मज़ेदार bhuna chicken. अगर रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और share ज़रूर करें और हमारे चैनल zaika everyday को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।